हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कंवरपाल सिंह और आप देख रहे हैं Kaps education. और आज हम चर्चा करने वाले टॉप 10 हिस्ट्री के ऐसे क्वेश्चन जो अक्सर competitive exam में पूछे जाते हैं, चाहे फिर वो UPSC, RPSC, state PCS, SSC CGL, bank, railway, REET, पटवार, कोई भी एग्जाम हो। और ये इस टॉपिक पर हमारा चौथा वीडियो है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वह है, किस मुगल बादशाह ने तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगाया? देखो, अकबर के बाद में जहांगीर ने काफ़ी उल्लेखनीय कार्य किए, जिनमें से प्रमुख थे एक तो गोहत्या निषेध को जारी रखा, दूसरा दीपावली के दिन जुआ खेलने की इजाज़त दी, और तीसरा था तंबाकू के प्रयोग को निषिद्ध किया। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन बी, अर्थात जहांगीर। सेकंड क्वेश्चन है, हेमचंद्र विक्रमादित्य भारतीय इतिहास में किस नाम से जाने जाते थे? तो देखिए, हेमचंद्र विक्रमादित्य को हेमू के नाम से जाना जाता था और यह दिल्ली के शासक आदिल शाह सूर का वजीर भी था और सेनापति था। इसने दिल्ली पर अधिकार किया और अपने आप को दिल्ली का स्वतंत्र शासक घोषित किया और साथ ही विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। पानीपत का जो सेकंड युद्ध हुआ उसमें हेमचंद्र विक्रमादित्य अकबर का जो संरक्षक था बैराम का, उसके द्वारा हार गया और मारा गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह है ऑप्शन डी, अर्थात हेमू। क्वेश्चन नंबर 3 है, किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर उत्पादन का 50% तक कर दिया था? तो देखिए, अलाउद्दीन खिलजी एक महत्वाकांक्षी शासक था, तो इसने अपने साम्राज्य विस्तार के लिए एक स्थायी सेना का गठन किया और इसी सेना के रखरखाव के लिए कुछ उसने आर्थिक सुधार किए, जैसे बाजार संबंधी सुधार। इसके अतिरिक्त उसने भूमि की पैमाइश का जो मानक इकाई थी वह बिस्वा रखी और प्रति बिस्वा उपज का आधा भाग टैक्स के रूप में उसने निर्धारित किया। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन बी है, अर्थात अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर 4 है, इनमें से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता है? देखो, आंध्र भोज के नाम से जाने जाते हैं कृष्णदेव राय, क्योंकि उनके काल को तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग भी कहा जाता है और उनके काल में तेलुगु के 8 महान विद्वान या कवि रहते थे जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता था, और यही कारण है कि कृष्णदेव राय को आंध्र भोज भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह है ऑप्शन ए, अर्थात कृष्णदेव राय। क्वेश्चन नंबर 5 है, किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया और उन्हें आर्य बनाया? तो देखिए, दक्षिण भारत की जो अधिकतर जानकारी है वह मिलती है हमें संगम साहित्य से, और संगम साहित्य से हमें ज्ञात होता है कि दक्षिण में आर्य सभ्यता के जो तत्वों का प्रसार प्रसार था वह ऋषि अगस्त्य और कौंडिन्य ने किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह है ऑप्शन बी अर्थात अगस्त्य ऋषि। क्वेश्चन नंबर 6 है, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? देखिए 1689 ईस्वी से लेकर 1700 ईस्वी तक राजा राम साहू ने मराठों का नेतृत्व किया और राजा राम की मृत्यु के बाद में जो उनकी विधवा पत्नी थी ताराबाई, उसने अपने 4 वर्षीय बेटे को शासक बनाकर शिवाजी द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठाया। और जब औरंगजेब की मृत्यु हुई थी तो मराठाओं का नेतृत्व ताराबाई कर रही थी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन डी अर्थात ताराबाई। क्वेश्चन नंबर 7 है, अशोक का समकालीन तुर्मे कहाँ का राजा था? तो देखिए अशोक के 13वें शिलालेख से हमें ज्ञात होता है कि अशोक के जो सीमांत यूनानी राजा थे उनके साथ उनके मैत्रीपूर्ण संबंध थे, जिनमें प्रमुख हैं अंतियोक जो सीरिया के शासक थे, तुर्मे ये मिस्र के शासक थे, अंतकीनी ये मैसिडोनियन के शासक थे, मग ये एपिरस के शासक थे और अलिक सुंदर ये सिरीन के शासक थे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह है मिस्र, तुर्मे मिस्र के शासक थे। क्वेश्चन नंबर 8 है, लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का निम्नलिखित में से कौन बादशाह था? देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1599 ईस्वी में हुई थी और इसका पूरा नाम था governor and company of merchant of London trading into the East Indies. और इस समय जो भारत का शासक था वह था अकबर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह है ऑप्शन ए अर्थात अकबर। क्वेश्चन नंबर 9 है, the age of consent act किस वर्ष पारित हुआ? देखिए SS बंगाली के प्रयासों से ब्रिटिश सरकार द्वारा एज ऑफ कंसेंट एक्ट पारित किया गया, जिसके अंदर प्रावधान था कि 12 वर्ष से कम आयु की कन्याओं का विवाह पर क्या लगा दी गई थी, रोक लगा दी गई थी। और इस बिल का बाल गंगाधर तिलक ने विरोध किया था और यह बिल जो पारित हुआ था यह 1891 ईस्वी में पारित हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन बी अर्थात 1891 ईस्वी। अंतिम क्वेश्चन है, अबुल फजल की मृत्यु इनमें से किसके कारण हुई थी? तो देखिए 1599 ईस्वी में जो शहजादे सलीम थे, जिन्हें बाद में जहांगीर के नाम से भी जाना जाता है, इन्होंने पुर्तगालियों के साथ मिलकर विद्रोह कर दिया और अपने आप को इलाहाबाद का स्वतंत्र बादशाह घोषित कर दिया। और इन्हीं के कहने पर 1602 ईस्वी में इनके एक मित्र थे वीर सिंह बुंदेला के द्वारा अबुल फजल की हत्या कर दी गई। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह है ऑप्शन ए अर्थात शहजादे सलीम। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें।